जय हिंद स्टूडेंट्स, मैं हूं रवि कुमार सक्सेना, आपका अपना छोटा सा प्यारा चैनल Number 1 classes में आपका स्वागत है। आज हम एक खास टॉपिक के ऊपर चर्चा करने जा रहे हैं जिसका नाम है टॉर्क। जैसा कि अप्लाइड फिजिक्स 1 में यूनिट नंबर 4 ऑलरेडी हम लोग स्टार्ट कर चुके थे। लास्ट के वीडियो लेक्चर में हमने यूनिट नंबर 4 का इंट्रोडक्शन देखा था। इंट्रोडक्शन में हमने देखा था ट्रांसलेशन मोशन के बारे में। ट्रांसलेशन मोशन दो तरह का होता है, रेक्टिलिनियर, कर्विलिनियर। उसके बाद जो है हम लोगों ने देखा कि आपका रोटेशनल मोशन क्या होता है। तो यूनिट नंबर 4 जिसका नाम रोटेशनल मोशन है, अप्लाइड फिजिक्स 1 में हम लोग यूनिट नंबर 1, यूनिट नंबर 2, यूनिट नंबर 3 जो है सक्सेसफुली कंप्लीट कर चुके हैं। यूनिट नंबर 4 का ये जो है दूसरा वीडियो लेक्चर है। सो एक छोटा सा टॉपिक है लेकिन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जिसका नाम है टॉर्क। हिंदी में हम इसको बोलते हैं बल आघूर्ण। ध्यान दीजिएगा मेरे प्रिय छात्रों, यूनिट नंबर 4 में केवल और केवल हम रोटेशनल मोशन की बात करते हैं। यानी कि रोटेशनल मोशन का मतलब वैसा बॉडी जो रोटेट करेगा, यानी कि घूमने वाला मोशन को हम लोग क्या बोलते हैं, रोटेशनल मोशन बोलते हैं। अब ये टॉर्क क्या होता है, ध्यान दीजिएगा मेरे प्रिय छात्रों, कोई भी बॉडी अगर उसमें रोटेशनल मोशन है तो उसमें जरूर जरूर जो है टॉर्क है। जिस तरह से बॉडी को एक जगह से दूसरे जगह में जाने के लिए फोर्स की जरूरत होती है, उसी तरह से बॉडी को मूव करने के लिए यानी कि रोटेट करने के लिए, घूमने के लिए जो बल का जो जरूरत होता है उस बल का नाम है टॉर्क। यानी कि टॉर्क भी एक तरह का फोर्स है। ध्यान दीजिएगा मेरे प्रिय छात्रों, फोर्स और टॉर्क में क्या अंतर है। टॉर्क जो है किसी भी बॉडी अगर वो बॉडी रोटेट कर रहा है तो उसमें टॉर्क है, अगर पंखा घूम रहा है तो उसमें टॉर्क है, अगर गाड़ी का पहिया घूम रहा है तो उसमें टॉर्क है। यानी कि किसी भी बॉडी में अगर रोटेशनल है यानी कि रोटेशन है तो वो क्या कहलाएगा, उसमें टॉर्क के वजह से जो है रोटेशन होता है, यानी कि बल आघूर्ण, यानी कि एक तरह का जो घूरने का जो गति जो प्रदान करेगा उस बल को हम बोलते हैं बल आघूर्ण। ठीक है, अब हम इसको डीपली समझेंगे। जैसे कि कोई भी बॉडी को धक्का देने के लिए, कोई भी बॉडी को डिस्प्लेस करने के लिए जो हमें फोर्स की जरूरत पड़ती है उसको हम बल कहते हैं, जो फोर्स हम लगाते हैं उसको हम बल कहते हैं। लेकिन किसी भी बॉडी को देखिए, अगर जो है हम इस तरह से चल रहे हैं, कोई बॉडी को अगर हम धक्का दिए तो फोर्स कहलाया, लेकिन अगर हम इस तरह से कर दिए यानी कि हम एक चक्कर लगा लें यानी कि घूम गए, तो ये जो कहलाएगा ये कहलाएगा टॉर्क। यानी कि torque is a twisting force. Torque कैसा फोर्स है, ट्विस्टिंग है, यानी कि बॉडी को रोटेट कराता है, ट्विस्ट कराता है। That tends to cause the rotation, यानी कि बिना टॉर्क के बॉडी रोटेट नहीं कर सकता है। सिंपल सा भाषा में आप समझ लीजिए, जब कोई बॉडी रोटेट कर रहा है यानी कि उसमें टॉर्क है। अब आपको टॉर्क समझ में आ गया। जो टॉर्क का जो हम लोग सिंबल देते हैं वो टॉ है। ठीक है, टॉ इस तरह से लिखा जाता है। इसका फॉर्मूला है force into distance, force into distance, कहीं कहीं फोर्स इंटू रेडियस भी लिखा जा सकता है क्योंकि रेडियस जो है एक तरह का डिस्टेंस ही है। और जब कोई सर्कुलर मोशन में होता है यानी कि जब कोई बॉडी रोटेट करता है तो हालांकि हम इसको रेडियस भी लिख सकते हैं। ठीक है, फोर्स इंटू रेडियस भी लिख सकते हैं या फोर्स इंटू डिस्टेंस भी लिख सकते हैं।
अगर हम टॉर्क का अगर हम एसआई यूनिट की बात करें तो फोर्स का होता है न्यूटन और डिस्टेंस का होता है मीटर, सो न्यूटन मीटर हो गया। अगर हम इसके डायमेंशनल की बात करें तो आपका फोर्स का हो गया एम एल टी का पावर माइनस टू और डी का हो गया आपका एल, या रेडियस का भी एल होगा। तो जो फाइनली जो डायमेंशन फार्मूला निकलेगा एम एल का पावर टू टी का पावर माइनस टू। ये जो है आपका बेसिक इंट्रोडक्शन है टॉर्क के बारे में। अगर हम बात करें कि देखिए ये टॉर्क का जो फार्मूला है फोर्स इंटू डिस्टेंस, अगर आपको टॉर्क बढ़ाना है तो दो चीज करना पड़ेगा। देखिए टॉर्क का जो फार्मूला है फोर्स इंटू डिस्टेंस, अगर हमें टॉर्क बढ़ाना है तो हमें दो चीज कर सकते हैं, या तो हम फोर्स को बढ़ाएंगे तो टॉर्क बढ़ेगा, ठीक है, या तो हम डिस्टेंस को बढ़ाएंगे तो टॉर्क बढ़ेगा। जैसे कि अगर हम एग्जाम्पल को लेना चाहें, मान लीजिए ये जो है आपका कवाड़ी है, ठीक है, और ये कवाड़ी में जो है आपका कब्जा लगा हुआ है, ठीक है, कवाड़ी तो आप देखे होंगे, ठीक है, ये आपका जो है चौखट है, ठीक है, ये आपका चौखट बोलते हैं, और ये जो है कब्जा है। अब इस गेट को खोलना है तो गेट जो है खुलेगा तो एक तरह का रोटेट, रोटेट ही होगा, ठीक है। तो ये गेट को खोलने के लिए मान लीजिए अगर हम यहाँ पर जो है आपका कब्जा है, तो कब्जा ऐसा तो नहीं है कि बिना कब्जा के गेट जो है रोटेट करेगा, ऐसे तो नहीं होगा। ये कब्जा इसलिए दिया गया है ताकि वो उसको जो है रोटेट, यानी कि ये हिंज है, ये एक तरह का पिन सपोर्ट है। तो ये हिंज या पिन सपोर्ट को इसके वजह से ये दरवाज़ा जो है रोटेट करेगा। अब यहाँ पर जो है हमको फोर्स लगाना पड़ेगा, तो फोर्स अगर मान लीजिए अगर हम कब्जा को यहाँ कर देंगे तो डिस्टेंस कम हो जाएगा, तो डिस्टेंस कम होगा। अगर हम यहाँ से खोलेंगे तो हमको टॉर्क जो है ज़्यादा नहीं लगेगा, यानी कि यहाँ पर हमको ज़्यादा जो है कठिनाई का सामना पड़ेगा। लेकिन अगर हम यहाँ पर अगर हम कब्जा को लगाते हैं, यहाँ पर अगर हम कुंडी को लगाते हैं, तो यहाँ से अगर हम फोर्स लगाएंगे तो आराम से जो है आपका दरवाज़ा खुल जाएगा। तो यहाँ पर जो डिस्टेंस है वो कम है, यहाँ पर डिस्टेंस है वो ज़्यादा है। देखिए ये दरवाज़ा को खोलने के लिए हमें दो चीज़ करना पड़ेगा। अगर हम डिस्टेंस को कम करेंगे तो ताकत ज़्यादा लगाना पड़ेगा, यानी कि फोर्स ज़्यादा लगाना पड़ेगा। अगर हम फोर्स ज़्यादा लगाएं तो फिर पढ़ काहे ला रहे हैं, तब तो पढ़ने का कोई मतलब ही नहीं हुआ। तो हमें क्या करना पड़ेगा, डिस्टेंस ज़्यादा लगाना पड़ेगा, यानी कि डिस्टेंस को हमें दूर करना पड़ेगा। इसीलिए कोई भी दरवाज़ा का कुंडी को जो है हम कॉर्नर में लगाते हैं। अगर आप जो है जो पकड़ने वाला जो, अ, क्लिप होता है जिसको हम पकड़ के खोलते हैं, उसको जो है ज़्यादा डिस्टेंस पर लगाया जाता है, कब्जा से ज़्यादा डिस्टेंस पर, यानी कि डिस्टेंस को जब हम बढ़ा देंगे तो टॉर्क ऑटोमेटिक बढ़ जाएगा। तो ये जो है आपका एग्जाम्पल है। अगर हम टॉर्क का और एग्जाम्पल को लेना चाहें तो देखिए मान लीजिए छोटा सा स्क्रू है, अगर हम ये छोटा सा स्क्रू से अगर हम किसी जो है नट को खोलते, किसी अगर हम स्क्रू को खोलते हैं, ठीक है, स्क्रू को जब खोलेंगे तो छोटा सा स्क्रू से हो सकता है कि नहीं खुलेगा, लेकिन अगर हम डिस्टेंस बढ़ा दें, ये स्क्रू का अगर हम लेंथ बढ़ा दें या अगर हम बड़ा स्क्रू लाएंगे तो आसानी से खुल जाएगा। क्योंकि स्क्रू जब हम इस जो है पेचकस से जब हम खोल रहे हैं तो डिस्टेंस कम है, इसी डिस्टेंस को अगर हम बढ़ा देते हैं तो इसका जो है आसानी से रोटेट करेगा, जिसके वजह से स्क्रू जो है खुल जाएगा। अगर हम और एग्जांपल आपको देना चाहें टॉर्क का डेली लाइफ में, तो आप जो है पहले के ज़माना में आप जाता को देखते होंगे, ठीक है, जिसको जो है आटा पीस या चावल पीसते होंगे, ठीक है, या गेहूं पीसते हैं या दाल को दरते हैं, ठीक है, महिलाएं लोग पहले करती थी। तो उसमें जो है दो गोल पत्थर होता था, ठीक है, और बीच में छेद है। तो दो गोल पत्थर है, अब इसको घुमाने के लिए हमको जो है ये रोटेट करेगा तब जो है दलिया पिसाएगा या जो है चावल पिसाएगा। तो रोटेट करने के लिए जब कोई भी वस्तु अगर रोटेट करेगा तो उसके लिए टॉर्क की जरूरत है, और टॉर्क को बढ़ाने के लिए हमें दो चीज जरूरत है, या तो हम फोर्स को बढ़ाएंगे या तो हम डिस्टेंस को बढ़ाएंगे। तो अगर हम क्या करेंगे, यहाँ पर अगर हम हैंडल लगा देंगे, यानी कि एकदम कॉर्नर पर लगाएंगे, तो हम रेडियस को बढ़ा दिए, यहाँ पर फोर्स इंटू रेडियस है फार्मूला, या फोर्स इंटू डिस्टेंस। तो अगर हम रेडियस को बढ़ा दें, यानी कि यहाँ से यहाँ तक का जो रेडियस है, अगर हम यहाँ से घुमाना शुरू करें तो हमको जो है ज़्यादा टॉर्क उत्पन्न होगा, यानी कि ये जो जाता है वो आसानी से जो है आप दलिया दर सकते हैं या तो आप चावल को जो है पीस सकते हैं। तो ये जो है टॉर्क का एग्जाम्पल है। अगर हम और टॉर्क का एग्जाम्पल की बात करें, गांव में अगर आप रहते होंगे, शायद शहर के बच्चे जो है या बच्चियां जो है आजकल तो वो विलुप्त हो चुका है, घास काटने वाला एक मशीन होता है, ठीक है, इस तरह से जो है महिलाएं जो है घास काटती हैं। तो जो उसका हैंडल को जो आप देखते होंगे, देखिए इसको हम रोटेट कराना चाह रहे हैं, तो रोटेट कराने यानी किसी भी वस्तु अगर रोटेट करेगा तो उसमें टॉर्क होगा। हमने आपको शुरुआत में बोला कि ट्विस्टिंग अगर होगा, किसी भी बॉडी में रोटेशन है यानी कि उसमें टॉर्क है, तो टॉर्क बढ़ाने के लिए हमें दो ही काम, या तो हमको बल लगाना पड़ेगा ज़्यादा, या तो हमको उसको डिस्टेंस को हमको ज़्यादा करना पड़ेगा। तो जो हैंडल जो होता है वो हम किनारे पर पकड़ते हैं और इस तरह से करके जो है हम घास को काटते हैं या कुट्टी को काटते हैं। यानी कि जो कुट्टी काटने वाला जो मशीन है उसमें अगर हम टॉर्क को जनरेट करते हैं तो हम ज़्यादा जो है किनारे हैंडल पर पकड़ के उसको जो है हम फोर्स को लगाते हैं, जिसकी वजह से हमको जो है टॉर्क ज़्यादा जनरेट होता है। अगर और हम बात करें, ठीक है, अगर हम टॉर्क की अगर और हम बात करेंगे तो ठीक है, और जो हम डिटेल में देखेंगे ताकि कुछ एग्जाम्पल को देखेंगे ताकि आपको जो है ज़्यादा अच्छी रीति से समझ में आ सके। देखिए आप जो है चापाकल के देखेंगे, ठीक है, चापाकल जो होता है, चापाकल का एक तरह से नीचे का जो आपका जो जहाँ से रोटेशन कराने वाला है, ठीक है, जहाँ से यहाँ पर जो हैंडल लगा हुआ है यहाँ से तो ये रोटेट होगा, ठीक है, यानी कि टॉर्क जनरेट होगा। तो जो हैंडल होता है हम जब कॉर्नर पर पकड़ते हैं, कॉर्नर पर क्यों पकड़ते हैं, क्योंकि यहाँ से यहाँ का जो आर्म का जो लेंथ है वो बढ़ जाएगा, ठीक है। तो डिस्टेंस बढ़ने से क्या होगा, टॉर्क जो है ज़्यादा जनरेट होगा। यानी कि जहां पर अगर हम उसी हैंडल को अगर हम बीच में पकड़ेंगे तो आप लगा कर देखिएगा आपको जो है मशक्कत का सामना करना पड़ेगा, यानी कि कठिनाइयों का सामना करना पड़ेगा। तो टॉर्क को बढ़ाने का दो आइडिया है, या तो फोर्स बढ़ाइए या तो डिस्टेंस बढ़ाइए। अगर हम फोर्स बढ़ाए तो फिर फिजिक्स पढ़ने का क्या मतलब, तो हमें डिस्टेंस को बढ़ाना पड़ेगा। इसीलिए दरवाजे का जो कब्जा होता है, दरवाजे का जो कुंडी होता है वो कॉर्नर में लगाया जाता है। इसीलिए जो जाता पीसने वाला जो हैंडल होता है वो कॉर्नर पर लगाया जाता है। इसीलिए जब हम हैंड पंप में जब हम चापाकल को चलाते हैं तो कॉर्नर पर पकड़ते हैं। इसीलिए जब हम स्क्रू को अगर हम ज़्यादा लंबा स्क्रू से लेते हैं तो आराम से जो है किसी नट को हम खोल सकते हैं, ठीक है, किसी स्क्रू को हम खोल सकते हैं। अब जो है और अगर हम एग्जाम्पल की बात करें, आप जो है जो है ट्रक को देखे होंगे, मान लीजिए ट्रक है, ठीक है, और ये छोटा सा गाड़ी है, ठीक है, ये जो है आपका कार है। ध्यान दीजिएगा मेरे प्रिय छात्रों, ये आपका ट्रक है या बस है, ठीक है, और ये आपका छोटा सा कार है। कार जो है आपका जो चार चक्का गाड़ी देखे वो है। अब ट्रक में जो है क्या होता है कि यहाँ पर जो है आपका इंजन होता है, यहाँ पर क्या होता है, इंजन होता है, और यहाँ से यहाँ जो है सॉफ्ट के थ्रू जो है, ये सॉफ्ट के थ्रू जो है आपका जो है ये कनेक्ट किया रहता है। इंजन यहाँ है, लेकिन जो आपका चक्का जो है इंजन से चक्का को इतना दूर में कनेक्ट किया गया है शाफ्ट की वजह से, तो यहाँ पर जो डिस्टेंस है वो ज़्यादा है। डिस्टेंस क्या है, ज़्यादा है, जिसके वजह से टॉर्क जो है ज़्यादा जनरेट होगा। तो टॉर्क जब ज़्यादा जनरेट होगा तो इसका जो रोटेशन होगा वो स्पीड होगा, यानी कि ट्रक का जो आपका जो टॉर्क होगा वो ज़्यादा होगा, तो टॉर्क जो है ज़्यादा होने की वजह से इसका एफिशिएंसी ज़्यादा होगा। उसी तरह से अगर हम कार की बात करें, कार का इंजन यहाँ है और इसका जो है कनेक्शन भी यहीं पर दिया गया है, ठीक है। तो यहाँ पर जो डिस्टेंस है वो छोटा है, डिस्टेंस जो है कम है, तो इसका जो टॉर्क होगा वो कम होगा। इसीलिए हेवी व्हीकल में इसको हम बोलते हैं, देखिए ये पीछे वाला चक्का चलेगा तब आगे वाला चक्का चलेगा, पीछे वाला चक्का को जो है हम चलाते हैं जिसके वजह से आगे वाला चक्का जो है चलता है, तो इसको हम बोलते हैं रियर व्हील ड्राइवर, ठीक है। इसको क्या बोलेंगे, rear wheel driver, rear wheel, ठीक है, रियर व्हील ड्राइवर, यानी कि पीछे वाला जब चक्का चलेगा तब आगे वाला चक्का चलेगा। और यहाँ पर जो है इस गाड़ी को हम बोलेंगे फ्रंट व्हील ड्राइवर, क्या बोलेंगे, फ्रंट व्हील ड्राइव। यहाँ पर रियल व्हील ड्राइव है, ठीक है, ड्राइवर नहीं ड्राइव है, और ये जो है फ्रंट व्हील ड्राइव है। रियल व्हील ड्राइव में पीछे का चक्का चलता है तब आगे का चक्का जो है उसके पीछे पीछे जो है घिसटा जाता है। ये छोटा जो कार है जो आपका चार चक्का आपका मारुति स्कॉर्पियो हो गया, वो जो है फ्रंट व्हील ड्राइव है, इसमें आगे का चक्का चलता है, तो इसका जो टॉर्क होगा वो ज़्यादा होगा क्योंकि यहाँ पर जो डिस्टेंस है वो ज़्यादा है। इसका जो टॉर्क होगा वो कम होगा। अब दोनों का अलग अलग पर्पस है, इसमें जो है कम आदमी बैठेगा, कम वजन बैठेगा तो इसको कम टॉर्क की जरूरत है, इसमें हेवी सामान जाएगा, इसमें पब्लिक ज़्यादा बैठेगा तो इसको ज़्यादा टॉर्क की जरूरत है। लेकिन ध्यान दीजिएगा इसमें और इसमें क्या जो है दिक्कत है, अगर ट्रक का या बस का अगर पीछे का चक्का अगर फंस जाए तो गाड़ी जो है बहुत मुश्किल में पड़ जाएगा। क्यों? क्योंकि पीछे का चक्का जो है आगे के चक्का को चला रहा है। अगर पीछे का चक्का कीचड़ में फंस जाएगा तो आगे वाला चक्का, आगे वाला जो चक्का है वो जो है पीछे वाला चक्का को टुकुर टुकुर देखेगा, ये चचा आगे चढ़ाइएगा तब ना हम चलेंगे, क्योंकि पीछे का चक्का चलाएगा तब आगे का जो है चक्का चलेगा। अब पीछे वाला चक्का जो है फंस गया है कीचड़ में, तो आगे वाला चक्का जो है टुकुर टुकुर देख रहा है, ये चचा आगे बढ़ाइए तब ना हम आगे बढ़ेंगे, क्योंकि हमारा में थोड़ी ना इंजन लगा हुआ है। तो यहाँ पर जो है ये समस्या है। अब यहाँ पर क्या समस्या है फ्रंट व्हील ड्राइव में कि यहाँ पर जो है अगर आगे का चक्का फंस गया तो पीछे का चक्का से कुछ होने वाला नहीं, क्योंकि पीछे का चक्का में पावर थोड़ी ना दिया हुआ है। तो ये जो है आपका दोनों का अलग अलग डिसएडवांटेज है। अगर देखिए, अगर हम साइकिल की बात करें तो साइकिल जो है आपका रियल व्हील ड्राइव है। अगर हम साइकिल को स्टैंड पर करके अगर हम कितनों पैंडल मारेंगे तो चलेगा नहीं, चलेगा, वहीं को ही रहेगा, क्योंकि साइकिल जो है रियल व्हील ड्राइव है, फ्रंट व्हील ड्राइव तो है नहीं, पीछे का चक्का चलता है जिसकी वजह से आगे का चक्का भी चलता है। सो ये जो है टॉर्क आपको हम समझाएं कि टॉर्क जो है डिस्टेंस बढ़ाने से टॉर्क बढ़ जाता है। अगर हम उसी तरह से अगर हम बात करें मिलिट्री का गाड़ी, ठीक है, ये जो मिलिट्री का गाड़ी होता है, मिलिट्री के गाड़ी में जो है इंजन जो है बीच में दिया जाता है। कहाँ दिया जाता है? बीच में दिया जाता है। और यहाँ से जो है चक्का को कनेक्ट किया गया है शाफ्ट के थ्रू, तो इंजन जो है बीच में दिया जाता है, तो यहाँ पर दोनों का डिस्टेंस बराबर है, यानी कि जो टॉर्क जो जनरेट होगा दोनों चक्का में बराबर होगा। अब इसमें फायदा क्या है कि अगर आगे का चक्का फंस गया तो पीछे का चक्का ढकेल देगा, पीछे का चक्का ढकेल देगा, और आगे अगर पीछे का चक्का जो है अगर फंस गया तो आगे का चक्का ढकेल देगा। तो इसमें कोई इंतजार नहीं करेगा, क्योंकि इसके पास भी जो है पावर दिया गया, इसके पास भी पावर है। तो इसीलिए मिलिट्री का गाड़ी अगर कहीं जो है बर्फ़ में फंस गया या कहीं जो है कीचड़ में धंस गया तो जो है उसको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि बीच में इंजन है। लेकिन ये सब में क्या है, आगे इंजन है और आगे इंजन है, इसका चक्का जो है रियल व्हील ड्राइव है, पीछे का चक्का चलता है। छोटा गाड़ी में आगे का चक्का जो है इसमें पावर दिया गया है। सो ये जो है आपका है। और अगर हम एग्जाम्पल की बात करें तो बहुत सारा जो है एग्जाम्पल हो सकता है टॉर्क का, टॉर्क का जो है आप एग्जाम्पल देखे होंगे, ठीक है। यानी कि ले दे के हम आपको यही समझाना चाहते हैं, टॉर्क का मतलब होता है बल आघूर्ण। जब कोई वस्तु अगर मोशन कर रहा है, यानी कि उस रोटेशन मोशन कर रहा है, यानी कि उसमें टॉर्क है, यानी कि कोई भी वस्तु अगर घूम रहा है तो उसमें टॉर्क है, यानी कि इसीलिए जो है जब आप मैकेनिकल इंजीनियर होंगे तो जब आप जो है न्यूमेरिकल बनाते होंगे तो वहाँ वहाँ पर आपको टॉर्क दिया रहेगा, क्योंकि टॉर्क क्या है, टॉर्क जो है किसी भी वस्तु को रोटेशन में जो है उसमें टॉर्क है, बिना रोटे टॉर्क के जो है वस्तु रोटेट नहीं कर सकता है। Torque is the twisting force that tends to cause the rotation, यानी कि रोटेशन में टॉर्क होगा। बल आघूर्ण क्या होता है, बल आघूर्ण का फॉर्मूला क्या होता है, बल आघूर्ण का फार्मूला होता है फोर्स इंटू डिस्टेंस या फोर्स इंटू रेडियस। इसका जो आपका एसआई यूनिट क्या होता है तो न्यूटन मीटर होता है। इसका डायमेंशनल फार्मूला क्या होता है तो एम एल का पावर टू टी का पावर माइनस टू होता है। आई होप आप इसको अच्छी रीति से समझ चुके होंगे। मिलेंगे नए वीडियो के साथ। यूनिट नंबर फोर को और कवर करना है, उसके बाद यूनिट नंबर फाइव पढ़ाएंगे, यूनिट नंबर सिक्स पढ़ाएंगे, उसके बाद आपका अप्लाइड फिजिक्स वन पूरा खत्म हो जाएगा। सो मिलेंगे नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए हम विदा लेते हैं। जय हिंद, वंदे मातरम।